Hello everyone, welcome to this channel, I am CS Ritu, आज के इस वीडियो में बात करेंगे विदानता लिमिटेट के बारे में विदानता लिमिटेट के बारे में आज ये एक बहुत इंपोर्टन अपडेट आया है कमपनी फोर्थ इंटरिम डिविडेंट देने वाली है अपने शेर होल्डर्स को और इस इंटरिम डिविडेंट की रिकॉर्ड डेट भी कमपनी ने अनौस कर दी है क्या रिकॉर्ड डेट है, कब डिविडेंट की डिकलरेशन होगी और कितने का डिविडेंट हमें विदानता लिमिटेट में मिल सकता है ये सब हम इस वीडियो में डिसकस करेंगे इस वीडियो को जादा से जादा लाइक करेगा ताकि ये वीडियो जादा से जादा लोगों तक पहुंच सके और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेगा ताकि हम आपके लिए इंपोर्टेंट अपडेट्स लाते रहें कमपनी ने आज ही एनाउस किया है कि कमपनी फोर्थ इंटरिम डिविडेंट देने वाली है अपने शियर होल्डर्स को और इस इंटरिम डिविडेंट की डिक्लिडेशन कमपनी करेगी फ्राइडे 27 जनवरी 2013 को यह हमने आपको पहले ही इंफर्म कर दिया था कि फ्राइडे 27 जनवरी 2013 को कमपनी अपने फिनेंशल रिजल्स भी डिक्लियर करने वाली है दिसेंबर कॉर्टर के और आज कमपनी ने एनौस किया है कि रिजल्स के साथ कमपनी फौर्थ इंटरिम डिविडेंट भी उसे दिन डिक्लियर करेगी इस फौर्थ इंटरिम डिविडेंट की रिकॉर्ड डेट भी कमपनी ने आज डिक्लियर कर दी है इस Interim Dividend की Record Date है Friday 4 February 2013 4 February 2013 को जो भी इस Company के Share Hold करता होगा वो इस 4th Interim Dividend के लिए Entitled होगा बट कितने का Dividend हमें Company में मिल सकता है Dividend Yield इस Company का बहुत अच्छा है तो इस बार कितने के Dividend की Expectation है Past Trends of Dividend अगर हम देखें तो Financial Year 22 में Company ने 3 बार Interim Dividend Declare किया है और इस Financial Year में Company ऑलरी 3 बार Interim Dividend Declare कर चुकी है पहला Interim Dividend था 31.5 रूपीज के हिसाब से 2nd था 19.5 के हिसाब से और 3rd था 17.5 के हिसाब से अब Company 4th Interim Dividend Declare करेगी Expectation यह है कि 10-15 रूपीज के बीच में यह Dividend हो सकता है जो Company Declare करेगी Because Company की Subsidory Company Hindustan Zink Limited ने Interim Dividend Declare किया है अगर आप यह अपडेट जानना चाहते हैं तो चैनल को सबस्क्राइब कर लिजे आपको मिलते रहें